नमस्कार फ्रेंज आप सभी को Learn to Easy for Kids यूटूब चैनल में स्वागत हैं मैं इस वीडियो में सिखाने जा रही हूँ कि छोटे बच्चे को आसानी से अलफाबेट केपिटल लेटर्स स्टेप बाइ स्टेप कैसे सिखाएं फर्स्ट वीग फोर लेटर्स A, B, C, D फर्स्ट वीग को A, B, C, D फोर अलफाबेट लेटर्स ही सिखाएंगे सेकेंड वीग फोर लेटर्स E, F, G, H सेकेंड वीग को फोर अलफाबेट लेटर्स E, F, G, H सिखाएंगे थर्ड वीग फोर लेटर्स I, J, K, L थर्ड वीक को four alphabet letters I, J, K, L सिखाएंगे A से L तक बच्चों को कैसे सिखाएं मेरी पहले वीडियो में अपलोड है वहां से देख ली दिएगा दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी फोर्थ वीक we will teach four alphabet letters M, N, O, P फोर्थ वीक को four alphabet letters सिखेगा M, N, O, P सबसे पहले हम लोग A के लिए three dots दे देंगे B के लिए two dots, C के लिए two dots, B के लिए two dots E के लिए two dots, F के लिए two dots, G के लिए two dots, H के लिए two dots I के लिए two dots, J के लिए two dots, K के लिए two dots, L के लिए two dots Baby first week को A, B, C, D पर चुका है इसलिए खुद से लिखेगा A, B, C, D Second week को E, F, G, H पर चुका है इसलिए E लिखेगा F, G, H Third week को I, J, K, L पर चुका है इसलिए खुद से लिखेगा I, J, K, L आज हम लोग M, M, N, N सिखाएंगे M के लिए five dots दे देंगे Five dots N के लिए four dots Four dots M कैसे लिखेंगे पहले बत्ती को सिखाया देंगे First dot से start करके second dot फिर First dot से start करके Third dot में मिलाएगा Third dot से fourth dot उसके बाद fifth dot हो गया M First dot से start करके second dot में मिलाएगा Standing line उसके बाद First dot से start करके third dot Slanting line और एक स्लेंटिंग लिखेंगा Third dot से start करके third dot में उसके बाद फिर एक Standing line M हो गया Next N First dot से start करके second dot Standing line फिर एक स्लेंटिंग लाएगा उसके बाद एक Standing line N N N M के नीचे M M लिखेगा M M N के नीचे N N N के नीचे N N Division करके एक बाद पढ़ेगा A B C D E F G H I J K L M M N N बाद के खुज से लिखेगा M के नीचे M M N N उसी परकार नेक्स्ट दे हम लोग A के लिए 3 दोच दे देंगे B के लिए 2 दोच C के लिए 2 दोच B के लिए 2 दोच E के लिए 2 दोच F के लिए 2 दोच G के लिए 2 दोच H के लिए 2 दोच I के लिए 2 दोच J के लिए 2 दोच K के लिए 2 दोच L के लिए 2 दोच उसके नीचे हम लोग M लिखेंगे उसके बाद N O P ए लिखेगा पर पर के? जे, के, एल, एम सिखा दिये हैं तो एम खुद से लिखेगा आज, एम, एन, ओ सिखा देंगे, पहले सी लिखेगा, उसके बाद फिर एक उल्टा से, हो गया ओ, पी सिखा देंगे, फर्स्ट डॉर्ट से स्टार्ट करके सिकेंड रत में मिलाएगा, इस्टेंडिंग लाइन लिखेगा, और एक कर्द लिखेगा, हो गया पी, एम के नीचे एम एम लिखेगा, एन के नीचे एन एन, ओ के नीचे ओ, पी के नीचे पी लिखने के बाद पढ़ेगा, नेक्स्ट लेटर्स कैसे सिखाएंगे, नेक्स्ट वीडियो में अपलोट करूँगी, वहां से देख लिएगा, प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल, थैंक फोर वाचिंग, नमस्कार.